हे गाइस व्हाट्सअप, तो कैसे हैं आप सब लोग। Welcome back to your own channel Deepak Yadav IAS Academy. Welcome to the daily Hindu news and editorial analysis of second of August 2020। तो गाइस आज है 2 अगस्त 2020 और है संडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे from the view point of UPSC and other various competitive exams. Discussion start करने से पहले अगर आपको इन सारी चीज़ों से रिलेटेड पीडीएफ चाहिए, इस द हिंदू न्यूज़पेपर की पीडीएफ चाहिए, तो आपको क्या करना है, डाउनलोड करना है टेलीग्राम। टेलीग्राम डाउनलोड करने के बाद सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav IAS Academy. As you can see, click करोगे तो नीचे ज्वाइन का ऑप्शन आ रहा होगा, यहाँ पर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि यहाँ पे आपको डेली बेसिस पे क्या-क्या मिल जाता है। Study material related to UPSC, daily आपको द हिंदू एनालिसिस मिलता है in the form of a video. साथ ही साथ द हिंदू न्यूज़पेपर की पीडीएफ मिल जाती है ताकि आप न्यूज़पेपर देख सको, साथ ही साथ अपनी वीडियोस को दोनों कंबाइन करके अपनी प्रिपरेशन कर सको। साथ ही साथ डिजिटल नोट्स भी प्रोवाइड कर दिए जाते हैं। डिजिटल नोट्स यानी कि जितनी भी हमारे करंट अफेयर्स प्रेजेंट होते हैं हमारे द हिंदू न्यूज़पेपर में, उसके रिगार्डिंग जितना भी स्टैटिक पोर्शन होता है, बैकग्राउंड पोर्शन होता है, वो हम यहाँ पर प्रोवाइड कर देते हैं टेलीग्राम पर in the form of a digital notes, ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो स्टैटिक को जीएस से लिंक करने में, जो कि मेन चीज़ है यूपीएससी में, ठीक है। और बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे देख सकते हैं, सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं हमारे चैनल पे, और ये सारी चीज़ें बिल्कुल मिलती हैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती हैं। तो आप बिंदास तरीके से ज्वाइन करें और सारी चीज़ों का फ़ायदा उठाएँ, ठीक है। तो गाइज़ यहाँ पर जो हमारा टेलीग्राम चैनल है उसका लिंक वो मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, आप डिस्क्रिप्शन में से क्लिक करके जाकर भी ज्वाइन कर सकते हैं। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, सब्सक्राइब कर देना, एक छोटा सा सपोर्ट दिखा देना, क्योंकि आप वहाँ बैठे बैठे क्लिक कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर एक क्लिक करके, एक छोटा सा क्लिक करके सपोर्ट दिखा सकते हैं। So guys do not forget to subscribe the channel. चलते हैं हम लोग आगे, पेज नंबर 1 पे देखते हैं कौन-कौन से आर्टिकल्स हैं which we have to cover. यहाँ पर हम लोगों को कौन-कौन से आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। सबसे पहला आर्टिकल आता है हमारे लिए आईसीएमआर फास्ट ट्रैक अप्रूवल दिया गया है इजरायली रिसर्च के साथ, जो कि कोऑर्डिनेट करा जाएगा डीआरडीओ के द्वारा। यहाँ पर ये दो बॉडी हैं, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है from the view point of UPSC, but ये आर्टिकल क्या कहना चाह रहा है इसके बारे में मैं भी आपको बता देता हूँ ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो। डीआरडीओ जो बॉडी है हमारी, defence research and development organisation, ये, ये जो है कोलैबोरेट कर रही है इजरायली डायरेक्टरेट से, ठीक है। इजराइल, इजराइल की कोई कौन सी बॉडी है, DRDD, defence research and development, ठीक है। ये इसके साथ दोनों के यहाँ पर जो दोनों के बीच में क्या हो रहा है, कोलैबोरेटिंग हो रही है, ताकि जो इंडियन पेशेंट्स हैं उनकी टेस्टिंग करी जा सके। कौन सी टेस्टिंग करी जा सके, audio test, breath test, thermal test और, अ, यहाँ पर पॉलीअमीनो टेस्ट। ये टेस्टिंग को करने के लिए जो, अ, ये यहाँ पर क्या हो रहा है, आइसोलेट करने के लिए, ये सारी टेस्टिंग किस लिए करी जाती है, आइसोलेट कर सकें प्रोटीन्स को रिलेटेड टू कोविड नाइन्टीन, पता लगाने के लिए कोविड नाइन्टीन के बारे में, कोविड नाइन्टीन के रिगार्डिंग टेस्टिंग हो रही है। तो इसके लिए यहाँ पे बॉडीज दोनों है कोलैबोरेट कर रही हैं, तो उसका रिगार्डिंग आर्टिकल है। बट जो इंपॉर्टेंट थिंग है इस पूरे आर्टिकल में हमारे लिए वो है सबसे पहले I C M, I C M R, ठीक है। सबको पता होगा, सबकी रगों रगों में भर गया होगा आई सी एम आर है क्या, क्योंकि हम लोग काफ़ी बार डिस्कस करते हैं। साथ ही साथ डी आर डी ओ, डीआरडीओ के बारे में भी मैं आपको आज बताने वाला हूँ। तो चलते हैं टेलीग्राम पे। टेलीग्राम के ऊपर आईसीएमआर के बारे में सारी चीज़ें हैं। सबसे पहले जो आईसीएमआर है वो टॉपिक आता है हमारा हेल्थ, और हेल्थ टॉपिक कौन से में आता है? हमारा जीएस टू में आता है, ठीक है। जीएस टू में यूपीएससी की साइड से कौन सा टॉपिक दिया हुआ है? हेल्थ। और अब जो करंट अफेयर है वो क्या है हमारे लिए? आईसीएमआर, ठीक है। अब आईसीएमआर के बारे में बात करें, Indian Council of Medical Research, तो ये एक अपेक्स बॉडी है इंडिया की जो कि फॉर्मुलेट करती है, कोऑर्डिनेट करती है और प्रमोट करती है बायोमेडिकल रिसर्च को। जितने भी रिसर्चर्स होते हैं उसका फॉर्मेशन, उसका कोऑर्डिनेशन और उसका प्रमोशन के ऊपर यहाँ पे ये बॉडी काम करती है। और मैंडेट है ये कंडक्ट करे, कोऑर्डिनेट करे और इम्प्लीमेंट करे मेडिकल रिसर्च को, ठीक है। किस लिए करती है ये सारे जो मेडिकल रिसर्च हैं? ताकि जो सोसाइटी हमारी उसको बेनिफिट मिल सके, है ना। साथ ही साथ इसको फंड कौन देता है? आपको भी पता होगा, कोई भी बॉडी हो उसको रन करने के लिए, ठीक है, उसको चलने के लिए तो उसको फंड चाहिए होता है, पैसा चाहिए होता है। तो उसको फंड कौन देता है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया देता है। किसकी हेल्प से देता है? डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ रिसर्च के थ्रू, साथ ही साथ Ministry of Health and Family Welfare के थ्रू उसको फंड दिया जाता है। More things about ICMR. ICMR का जो फॉर्मेशन हुआ था वो 1911 में हुआ था सबसे पहले, और इसका नाम था आईआरएफए, ठीक है, आईआरएफए था। फिर उसके बाद यहाँ पर इसका नाम जो है 1949 में चेंज कर दिया गया और इसे दोबारा नाम दिया गया आईसीएमआर। अब यहाँ पे देखें तो एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन बॉडी है। हेडक्वार्टर कहाँ पर है इसका? न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर है। और अभी यहाँ पर सेक्रेटरी जनरल कौन है? डॉक्टर बलराम भार्गव इनके सेक्रेटरी जनरल है। आईसीएमआर का लोगो वगैरह आप सभी कुछ यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो फिर हमने आईसीएमआर को कवर किया। Now next body is DRDO, ठीक है। DRDO Defence Research and Development Organisation. Now we will talk about it. अभी हम बात करें ये जो हमारा डिफेंस टेक्नोलॉजी, जो हमारा ये डीआरडीओ बॉडी है, ये जीएस पेपर थ्री में आएगी। जीएस पेपर थ्री में यूपीएससी की साइड से तीन टॉपिक दिए हुए हैं। वो कौन से हैं? Achievement of Indians in science and technology, defence technology और इंडिजिनाइजेशन ऑफ टेक्नोलॉजी, ठीक है। और करंट अफेयर वाला टॉपिक क्या है हमारा? डीआरडीओ। तो आप देख सकते हो किस कितनी अच्छी तरीके से लिंकिंग हो रही है, लिंकेज हो रहा है दोनों के बीच में, यानी कि जो करंट अफेयर हमारा साथ ही स्टैटिक पोर्शन है, कितनी अच्छी तरीके से चीज़ें जो है वो लिंक हो रही हैं। डीआरडीओ जो है वो वर्क करती है under the administration control of Ministry of Defence, यानी कि किसके अंडर में वर्क करती है? मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में, ठीक है। Ministry of Defence Government of India के अंडर में हमारी ये बॉडी वर्क करती है। वर्क करती है ताकि जो एस्टेब्लिश करी जाए world class science and technology base for India, ठीक है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए जो है हमारे लिए जो ये बॉडी है ये पूरी की पूरी वर्क करती है। अभी और आप क्या क्या देखोगे इसकी जो जेनेसिस और ग्रोथ हुई है, यानी कि अभी पास्ट टाइम से जो अभी पहले के टाइम पर थी और अभी के टाइम पर है, तो काफ़ी ज़्यादा इसमें इंक्रीमेंट हुआ है, काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ हुई है। तो डीआरडीओ है सबसे पहले इंपॉर्टेंट थिंग एस्टेब्लिश हुई थी ये 1958 में। कब हुई थी? जब इसको कंबाइन कर दिया गया था Technical Development Establishment of the Indian Army और Directorate of Technical Development and Production, साथ ही साथ डिफेंस साइंस एंड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, यहाँ पर Defence Science Organisation DSO DT डीपी और टीडीई तीनों को यहाँ पर जो है क्या कर दिया गया, कंबाइन कर दिया गया। फिर उसके बाद क्या हुआ, हमारा डीआरडीओ एस्टेब्लिश हुआ। स्टार्ट कैसे हुआ था? स्टार्ट हुआ था दस लेबोरेटरी से, यानी छोटे से स्टार्ट हुआ था, छोटे कदम से। आज के टाइम पे इसकी बावन लेबोरेटरीज हैं, फिफ्टीन फिफ्टी टू लेबोरेटरीज हैं। और देखोगे किस किस चीज़ के ऊपर काम करता है, aeronautics, armaments, electronics, combat vehicles, engineering systems, instrument instrumentations, missiles, advance computing, ये सारी चीज़ों के ऊपर हमारा ये पूरा का पूरा वर्क करता है। हालांकि ये इंफॉर्मेशन सिस्टम एग्रीकल्चर के लिए भी काम करता है, ठीक है। मतलब आप देखोगे सारी चीज़ें इसके अंदर इंक्लूड हैं। प्रेजेंटली जो ये ऑर्गेनाइजेशन है ये यहाँ पर पहले पास्ट टाइम पे देखें तो इसके इसमें पाँच हज़ार साइंटिस्ट थे, नाउ आज के टाइम पे देखेंगे तो पच्चीस हज़ार यहाँ पर साइंटिफिक, टेक्निकल और सपोर्टिंग पर्सनल है, ठीक है। नाउ अभी बात करें सेवरल मेजर प्रोजेक्ट्स जो है वो डेवलपमेंट ऑफ मिसाइल हो गई, आर्मामेंट्स, लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट्स, इन सब के लिए यहाँ पे बॉडी काम करती है, ठीक है। तो आप यहाँ पे ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। मिशन क्या है? मिशन है डिज़ाइन करना, डेवलप करना और लीड, ठीक है, एक लीड बॉडी बन के चलना ताकि जो प्रोडक्ट का प्रोडक्शन हो, state of the art sensor, weapon system हो, इन सब चीज़ों का यहाँ पर जो है डेवलपमेंट करना, ठीक है। उसके बाद आप देखोगे और क्या चीज़ें हैं यहाँ पर। इसका सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ और है, डीआरडीओ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर। और कब एस्टेब्लिश हुई थी, उस बॉडी की फुल फॉर्म और उसके साथ साथ उस बॉडी का एम, कि उसका एम क्या है। ये सारी चीज़ चार पांच चीज़ें अगर आपने अच्छी तरीके से सारी बॉडी की कवर कर ली तो आप कोई भी बॉडी से क्वेश्चन आएगा, कोई भी स्टैट्यूटरी बॉडी से क्वेश्चन आएगा तो आप आराम से उसको सॉल्व कर पाओगे। नाउ चलते हैं अभी आगे, आगे कौन कौन से हमारे आर्टिकल्स हैं। ये वाला आर्टिकल देखते हैं। जो जुलाई सेल है वो क्या बताती है, ऑटो सेक्टर जो है वो रिवाइव कर रहा है, दोबारा यहाँ पर जग रहा है, दोबारा जो है जीवित हो रहा है। कैसे? जो ऑटो सेक्टर, ऑटो सेक्टर जो हमारा ऑटोमोबाइल सेक्टर है, हमारी कार वगैरह हो गई, मोटर हो गया, ठीक है। तो होता है, हुआ क्या है यहाँ पर, जो लार्जेस्ट कार मार्केट मेकर है, ठीक है, कौन है largest car maker? Maruti Suzuki. वो यहाँ पर क्या हुआ, वन परसेंट ग्रोथ दिखाया है, वन परसेंट से बूस्टअप हुई है। आपको पता होगा पेंडेमिक के दौरान सभी कुछ ठप पड़ गया था, सभी कुछ जो है ड्रॉप डाउन हो गया था। अभी यहाँ पर जो हमारा ऑटो सेक्टर है उसमें एक परसेंट इंक्रीमेंट दिखाया। आप यहाँ पर ये इसका चार्ट भी देख सकते हैं। जो मारुति सुजुकी है इसकी जुलाई 2020 की सेल देखें तो एक लाख एक हज़ार तीन सौ सात यहाँ पर जो है बिक्री हुई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं व्हीकल्स जो हैं इतने बिके हैं। तो उसका रिगार्डिंग आर्टिकल हुआ, तो आप याद रख सकते हैं ऑटो सेक्टर कौन सा होता है और ऑटो सेक्टर में इंक्रीमेंट हुआ है एक परसेंट का, ये आपको ध्यान रखने वाली बात है। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल है हमारा N E P, national education policy, जो कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में है। तो अभी हालांकि अभी पिछले हफ्ते, मतलब इसी हफ्ते ही, पिछले हफ्ते ही समझ लो, पिछले हफ्ते आया है। तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी यहाँ पर जब आई है तो इसमें एक चीज़ मिसिंग है, ठीक है, एक चीज़ मिसिंग है, वो क्या है? मैंडरिन लैंग्वेज। मैंडरिन जो है एक चाइनीज़ लैंग्वेज है, वो यहाँ पर इस लिस्ट में नहीं है, ठीक है। अगर हम इस साल वाला जो अभी नया, नई पॉलिसी आई है इसमें यहाँ पर चाइनीज़ लैंग्वेज का मेंशन नहीं है, और इससे पहले वाली जो पॉलिसी थी वहाँ पे मेंशन थी। तो आप ये चीज़ ध्यान रख सकते हैं। यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, बॉयकॉट कर दिया हमने लैंग्वेज को भी।
अब नाउ अभी हम बात करें credit guarantee extended to large firms self employed, यानी कि अब क्या हुआ है, जो क्रेडिट गारंटी है उसको एक्सटेंड कर दिया गया है लार्ज फर्म्स के लिए, ठीक है। बड़े बड़ी जो फर्म्स हैं जो उनके लिए क्रेडिट वगैरह अगर वो लोन लेते हैं तो उनकी जो लोन की लिमिट है वो बढ़ा दी गई है। अभी आप देखोगे तो जो हमारे एमएसएमई होते हैं, micro small and medium enterprises, ये जो इनको लोन वगैरह प्रोवाइड कराने वगैरह काम करा जाता है। साथ ही साथ अगर हम बात करें, अभी जो यहाँ पर क्या हुआ था, स्कीम थी इकतालीस हज़ार छः सौ करोड़ रुपए की, ताकि जो हमारे मीडियम माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस हैं इनको हेल्प करा जाएगा। इस इतने रुपए की स्कीम थी अभी। तो यहाँ पे क्या हुआ कि इसने स्कीम ने काफ़ी ज़्यादा हेल्प करा है, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा एम एस एम ईज़ की, एम एस एम ई सेक्टर की काफ़ी ज़्यादा हेल्प करी है। तो ये स्कीम थी क्या, आपको देखा होगा बेसिकली ये जो हमारे फर्म्स हैं, ठीक है, जो हमारी फर्म है जिसका हंड्रेड करोड़ रुपीस का टर्नओवर है, वो यहाँ पे देखो कितने रुपए, पच्चीस करोड़ रुपए उठा सकता था, ठीक है, लोन पर पच्चीस करोड़ रुपए उठा सकता था, जिसके हंड्रेड करोड़ रुपए का एनुअली टर्नओवर है पूरे साल का। लेकिन अब स्कीम को बढ़ाकर क्या कर दिया गया है, स्कीम को बढ़ाकर कर दिया गया है जिसका अगर कोई किसी का ढाई सौ करोड़ रुपए टर्नओवर है तो वो यहाँ पर पचास करोड़ तक ले सकता है नाउ, ठीक है। तो कवर किया हमने ये भी। तो चलते हैं आगे और देखते हैं हमारे कौन कौन से आर्टिकल्स हैं इंपॉर्टेंट। गाइज लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, अभी यहाँ तक आप देख चुके हो तो। नेक्स्ट आते हैं हम लोग पेज नंबर थ्री के ऊपर। पेज नंबर थ्री के ऊपर एक आर्टिकल आता है, ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट बिल्कुल भी नहीं है, बट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है आर्टिकल में वो है सीरो सर्वे, जिसके बारे में हमने काफ़ी बार डिस्कस कर लिया है। सीरो सर्वे है क्या, सीरो सर्वे के बारे में बहुत बार डिस्कस करा है, तो मैं अभी आपको फिर से बताऊंगा। मैंने बताया था, देखो आज का जो The Hindu है संडे का, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पर्पज से तो इंपॉर्टेंट होता ही होता है। आज बहुत सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं, बहुत सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स, यानी कि मैं आपको इतना हद तक बता रहा हूँ कि अगर आप कोई आर्टिकल्स कवर करोगे, आज का जो न्यूज़पेपर है आप The Hindu newspaper पूरी तरह से कवर कर लेते हो, तो आपके पिछले दो हफ्ते के एडिटोरियल्स मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग होती है, एडिटोरियल्स जो है वो कवर हो जाएंगे, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स हैं। तो इसी वजह से कह रहा हूँ आज बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर है आज का, कवर करूंगा मैं सारी चीज़ें। दो सीरो सर्वेलेंस की बात करते हैं। सीरो सर्वे है क्या? सीरो सर्वे जो करा जाता है कोविड नाइन्टीन के लिए, सबसे पहले यहाँ पे किसी भी बीमारी के लिए करा जाता है, ठीक है, किसी भी इन्फेक्शन के लिए करा जाता है सीरो सर्वे। मैं बता रहा हूँ कि यहाँ पर प्रोसेस क्या होता है। सबसे पहले ये करता है डिटेक्ट स्पेसिफिक एंटीबॉडीज़ को। एंटीबॉडी का डिटेक्शन करने का काम है। एंटीबॉडीज़ क्या होती हैं, हमारी बॉडी में प्रेजेंट होती हैं जो कि वायरस से लड़ने में हेल्प करती हैं। एंटीबॉडी कुछ हमारी इस तरीके की दिखाई देती हैं, वाई शेप में एंटीबॉडीज़ होती हैं। उसके बाद अगर मैं बताऊं तो एंटीबॉडी यहाँ पे इसे हम इम्यूनोग्लोबिन भी कहते हैं। साथ ही साथ एक large Y shaped protein produced है जो कि यहाँ पर, अ, आप देखोगे क्या होता है, इम्यून सिस्टम के द्वारा यूज़ करा जाता है ताकि जो पैथोजेंस होते हैं उनको न्यूट्रलाइज कर दिया जाए, उनको ख़त्म कर दिया जाए। अब पैथोजेंस क्या होता है? पैथोजेंस होते हैं हमारे बैक्टीरिया, फंजाई, ये सारी चीज़ें जो कि डिजीज़ को प्रोड्यूस कर देते हैं। तो हमारा क्या होता है, ये जो हमारी एंटीबॉडी होती है, एंटीबॉडी क्या करती है, इसको हमारे इम्यून सिस्टम को जो है आप इम्यून सिस्टम को वर्किंग में ले आएगी और यहाँ पे पैथोजन को यहाँ पे ख़त्म कर देती है। तो आप समझ सकते हो कि डिजीज़ को ख़त्म करने में काम आती है। तो सबसे पहले सीरो सर्वेलेंस का काम क्या है, सीरो सर्वे में देखा जाता है कि किस बंदे के अंदर कितनी एंटीबॉडीज़ हैं, उसको डिटेक्ट करा जाता है। नेक्स्ट जो है इम्यूनिटी का चेकअप करा कर, इम्यूनिटी का चेकअप करा जाता है कि इम्यूनिटी कैसी है, क्योंकि जिसकी इम्यूनिटी सबसे ज़्यादा स्ट्रांग होती है वो यहाँ पर कब सब सबसे कम बीमार पड़ता है, आपको पता होगा। साथ ही साथ जो सीरो सर्वे है ये हेल्प करता है जितने भी हमारे पास्ट में इन्फेक्शंस हुए हैं उसको डिटेक्ट करने भी काफ़ी ज़्यादा हमारी हेल्प करता है। इम्यूनोग्लोबिन को टेस्टिंग करने में यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। एलिसा का मेथड इस्तेमाल करने के बाद, एलिसा, एलिसा जिसे हम लोग कहते हैं कोरोना कवच। एलिसा क्या है, इसकी फुल फॉर्म मैं बताऊं तो एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट ऐसे इसकी फुल फॉर्म है। ये एक टेस्ट है जो कि डिटेक्ट करता है, साथ ही साथ मेजर करता है एंटीबॉडीज़ ब्लड में, ब्लड में कितनी एंटीबॉडीज़ प्रेजेंट हैं ये यहाँ पर इस चीज़ को डिटेक्ट करता है। ठीक है, तो हमने कवर कर लिया अभी सीरो सर्वे को भी। अभी आपको सीरो सर्वे से भी कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप आराम से सॉल्व कर सकते हैं। नाउ चलते हैं हम लोग पेज नंबर फोर के ऊपर। कोई आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं है। पेज नंबर फाइव के ऊपर भी कोई आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं है। पेज नंबर सिक्स के ऊपर भी नहीं है। पेज नंबर सेवन के ऊपर आते हैं तो ये आता है हमारा E I A, environment impact assessment. इसके ऊपर आज डिटेल में आर्टिकल भी है, अभी हम डिस्कस करेंगे। तो इसमें क्या हुआ है, जो ट्रांसलेट करा गया था तीन लैंग्वेजेस में, बाईस लैंग्वेजेस जो हमारे संविधान में उसमें नहीं ट्रांसलेट करा गया था, ये सिर्फ और सिर्फ ट्रांसलेट करा गया है तीन लैंग्वेजेस में। ओके, तो आप इसके बारे में याद रख सकते हैं, अभी हम लोग इसके बारे में डिटेल में भी डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट जो है आर्टिकल आता है हमारा पेज नंबर एट पे, panel recommendation lifting export ban on ventilators. जो वेंटिलेटर्स एक्सपोर्ट करे जा रहे हैं उस पर बैन लगाया जाए, ठीक है, उसको कम करा जाए, या क्योंकि यहाँ पे अभी देखोगे और क्या चीज़ें यहाँ पे इस आर्टिकल के थ्रू और क्या चीज़ें बताई जा रही हैं। जो अभी इस समय फैटेलिटी रेट है हमारा, हमारी कंट्री का, वो काफ़ी ज़्यादा लो चल रहा है। मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी जो है उसको बढ़ाई जाए और अभी यहाँ पर हम लोग कुछ सिचुएशन टैकल कर सकते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल क्या है, जो ट्रंप हैं उन्होंने क्या कहा है, टिकटॉक को वो भी हटा देंगे यूएस से, ठीक है। अभी हम लोग चलते हैं पेज नंबर टेन के ऊपर। टेन के ऊपर क्या आता है, जो जुलाई का जीएसटी रेवेन्यू है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स का रेवेन्यू है, वहाँ पे स्लाइड हो गया है फोर्टीन परसेंट तक यहाँ पे उसमें स्लाइड दिखा है, ठीक है, गुड्स एंड रेवेन्यू टैक्स में, गुड्स एंड सर्विस टैक्स में। नाउ आते हैं पेज नंबर इलेवन पे, science and technology. Science and technology के पर्पज से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है हमारा संडे का न्यूज़पेपर, बट इतने इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स नहीं है, क्योंकि अभी मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं वो हमारे यहाँ पर आप फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस में हैं।
काफ़ी ज़्यादा ये देखोगे वन टू और नीचे भी एक आर्टिकल है थ्री और ये फोर, चारों के चार इंपॉर्टेंट है। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी हमने अभी प्रीवियसली डिस्कस करा है, उसके बाद यहाँ पे कंट्रोवर्सी जो हमारा गवर्नर को रिलेटेड है इसको भी हमने पिछले हफ्ते डिस्कस किया था। उसके बाद हमने E I A environment impact assessment इसके बारे में कल ही डिस्कस किया था। और नेक्स्ट जो आर्टिकल है कंटेम्प्ट कोर्ट, यानी कि ये चारों, चारों आपके जो हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स हैं, समझ लो। तो आज मैं आपको अच्छी तरीके से इन्हें बताने वाला हूँ, अगर आपने पिछले हफ्ते का मिस कर दिया है तो फिर ठीक है। अगर हम बात करें नोवल कोरोना वायरस की, यहाँ पर पेज नंबर 11 पे जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पर्पज से न्यूज़ है, नोवल कोरोना वायरस सर्कुलेट हुआ है unnoticed in bats for decades, यानी कि सर्कुलेट होता रहा है चमगादड़ों में पिछले 10 साल से, ऐसी स्टडी कहती है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है यहाँ पर, यहाँ पे आता है साइजोफ्रेनिया के बारे में आता है। तो मैं आपको साइजोफ्रेनिया के बारे में बता देता हूँ एक्चुअली है, है क्या। ये कॉन्स्टिलेशन ऑफ सिम्टम्स है, सिम्टम्स का यहाँ पर जो है, यहाँ आप देखोगे कॉन्स्टिलेशन है जिसमें यहाँ पर क्या होता है, such as hearing voices, false belief, trouble with thinking, यानी कि सोच में, मतलब सोचने में तकलीफ हो रही है, कंसंट्रेट करने में तकलीफ हो रही है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर इसमें साइजोथेरेपिया में, साइजोफ्रेनिया में आती हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप देखोगे इसका जो कॉज है वो भी नहीं पता चल रहा है कि यहाँ पर किस वजह से ये होता है, तो उसके रिगार्डिंग यहाँ पे आप साइजोफ्रेनिया के बारे में बात कर ली, इतनी इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं है तो बस आपको साइजोफ्रेनिया के बारे में जानना था, हमने जान लिया। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल ये बताता है, जो स्टडी ने ये देखा है, जो फिजिकल डिस्टेंसिंग है वो यहाँ पर जो, अ, कोरोना वायरस की स्पीड है उसमें ड्रॉप डाउन कर रही है, ठीक है। ऐसी स्टडी ने यहाँ पे प्रूव कर दिया है। तो आप भी क्या करें, डिस्टेंस मेंटेन करके रखें ताकि जो है एक दूसरे से जो वायरस है ट्रांसमिट ना हो और हम लोग अच्छी तरीके से इससे, अ, टैकल आउट कर सकें। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल है arming India's poor against the pandemic too. तो यहाँ पे ये अच्छा आर्टिकल है, एक मुझे काफ़ी अच्छा लगा। ये बात किस चीज़ के लिए हो रही है, जो भी हमारे आप देखोगे जो है हमारे इंडिया में अच्छी चीज़ें प्रोवाइड नहीं हो पा रही हैं, फैसिलिटी अच्छी नहीं है, खान पीन को लेकर अच्छी चीज़ें नहीं हैं, ठीक है। खान पीन को लेकर अच्छी चीज़ें तो हैं लेकिन पीपल जो है वो अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो उसके रिगार्डिंग क्या क्या चीज़ें बताई जा रही हैं, आप देखोगे जेनेटिक्स और विटामिन डी डेफिशिएंसी की, विटामिन डी डेफिशिएंसी काफ़ी ज़्यादा पाई जाती है, आप देख लोगे। विटामिन डी की जो डेफिशिएंसी होती है वो ऑलमोस्ट 95% लोगों के अंदर जो है पाई जाती है डेफिशिएंसी, यानी कि विटामिन डी कम ही होता है लोगों में। तो उसके लिए क्या कर सकते हैं हम लोग, को एक स्टेप उठा सकते हैं, we should have all schools, यानी कि जितने भी स्कूल्स में जो स्टूडेंट्स हैं उनको सनलाइट में, धूप में 20 से 30 मिनट तक खड़े खड़ा रख सकते हैं, या फिर प्रेयर वगैरह करवा सकते हैं 20 से 30 मिनट तक। साथ ही साथ फिजिकल एक्सरसाइज में उनको एंकरेज कर सकते हैं, और या फिर गेम्स वगैरह खिला सकते हैं पर डे एक घंटे का, ठीक है, हर रोज़ एक घंटे गेम्स वगैरह खिला सकते हैं धूप में, ताकि जो विटामिन डी की डेफिशिएंसी है वो जाके ख़त्म होने लगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो है फाइटिंग हिडन हंगर।
अब ये आती है कि ये आर्टिकल क्या बता रहा है कि जो है हमारे देखोगे काफ़ी ज़्यादा भूख भूख जो है वो भी यहाँ पर जो पुअर लोग हैं आप देखोगे वो काफ़ी ज़्यादा भूख से जो है लड़ते रहते हैं। तो अभी आप देखोगे कुछ यहाँ पर बात करी जा रही है, जैसे भी हम लोग चीज़ें प्रोवाइड कराते हैं वीट राइस पल प्लस पल्सेस वगैरह, ठीक है, उसके रिगार्डिंग और भी चीज़ें क्या प्रोवाइड करा सकते हैं, और भी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा न्यूट्रिशनस चीज़ें जो है वो हम लोग क्या कर सकते हैं, कंज्यूम कर सकते हैं और वो अफोर्डेबल भी रहेंगी, जैसे कि पालक हुआ, अदर ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हो गई, बीन्स पीस हो गए, कैरेट्स, टोमेटो, पोटैटो, मिल्क हो गया, दही हो गई, ठीक है, साथ ही साथ फ्रूट्स हो गए, बनाना, ओमेगा थ्री और सिक्स फैटी एसिड्स यानी कि एग वगैरह। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये एक न्यूट्रिशनिस्ट हो सकती हैं किसी भी पर्सन के लिए, तो और इसे कोई भी अफोर्ड कर सकता है। नाउ चलते हैं आगे, नेक्स्ट पेज आते हैं पेज नंबर ट्वेल्व के ऊपर, और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे अपना नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के बारे में, ठीक है। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के बारे में आज आज भी हम लोग सारी बातें जानेंगे, ठीक है। तो स्टे फोकस रहना, स्टे ट्यून रहना। आपने अभी तक नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के बारे में सारी बातें नहीं जानी है तो आज आपको सारी बातें पता चल जाएंगी। तो चलते हैं हम लोग अपने आर्टिकल के ऊपर। अब देखते हैं जीएस पेपर टू में आएगा हमारा नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, ठीक है। जीएस पेपर टू में जो यूपीएससी की साइड से कौन से टॉपिक्स गिवन है, education, government policies and interventions, और जो यहाँ पे करंट अफेयर्स के टॉपिक कौन सा है हमारा नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020। ये न्यूज़ में क्यों है, अभी रिसेंटली आई है, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे क्या चेंजेस हुए हैं उसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले आपको एक चीज़ बता दूं, जो हमारे ministry of human resource development, जिसे हम लोग एम एच आर डी कहा करते थे, अब उसका भी नाम बदल दिया गया है, उसे दे दिया ministry of education. Ministry of education कहा जाएगा। इस पॉलिसी को लाने के साथ साथ ये भी काम कर दिया गया है। उसके बाद देखोगे दो पॉलिसीज़ पहले भी आ चुकी हैं, ठीक है। एजुकेशन पॉलिसीज दो पॉलिसीज पहले भी आ चुकी हैं और एक छोटा सा अमेंडमेंट हुआ था 1991 में, ठीक है। तो आप कह सकते हो तीन पॉलिसीज आ, आ चुकी हैं, लेकिन जो 1991 में होता है बहुत बहुत ही छोटा सा अमेंडमेंट था, वो काउंट नहीं करा जा सकता। नाउ की पॉइंट्स देखें सबसे पहले तो स्कूल एजुकेशन और कॉलेज दोनों को लिया गया है, यहाँ पर दोनों में कुछ चेंजेस करे गए हैं। स्कूल एजुकेशन की बात करें तो यूनिवर्सलाइजेशन कर दिया गया है एजुकेशन को, और यहाँ पर 100% जो है ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो अचीव करने की बात करी जा रही है। ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो क्या होता है, जी ई आर। जी ई आर ये होता है कि कितने परसेंट जो है लोग, ये पूरा स्टैटिस्टिकल डेटा होता है जिसमें ये पता चलता है कि कितने परसेंट लोग हैं हमारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने एडमिशन लिया है, ताकि पता चल सके कि कंट्री में कितने पढ़े लिखे लोग हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम बात करें कि जो टेन प्लस टू वाला सिस्टम था वो अब ख़त्म हो गया है, अब आ गया है five plus three plus three plus four का सिस्टम आ चुका है। यानी जो तीन से आठ साल वाले रहेंगे वो यहाँ पर फाइव फाइव की कैटेगरी में आएंगे। तीन से यहाँ पे आठ साल वाले यानी कि नर्सरी से लेके आप कह सकते हो सेकंड तक, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे आप देखोगे थर्ड से लेकर थर्ड फोर्थ फिफ्थ हमारे इसमें आएंगे, फिफ्थ सिक्स सेवन्थ यहाँ पे आएंगे। अब एट्थ से लेकर eight nine ten eleven twelve, ठीक है, चौदह से अट्ठारह साल तक जो है वो फोर्थ में आएंगे, यानी कि आप चौदह से यानी कि एट्थ से ही आप अपनी कोई भी चॉइस कर सकते हो, कोई भी अपनी चॉइस में चीज़ें ले सकते हो, सब्जेक्ट वगैरह में चॉइस होती है ना, तो आप एट्थ से ही आप ले सकते हो। Eighth nine tenth eleven twelfth, चार साल हमारा ये हो गया, यानी कि टेन प्लस टू का सिस्टम खत्म, याद रखना five plus three plus three plus four. Now अभी और क्या बातें करें हम लोग कि यहाँ पर अभी देखोगे ट्वेल्व इयर्स ऑफ स्कूलिंग के साथ साथ यहाँ पर थ्री इयर्स ऑफ आंगनवाड़ी यानी कि जो प्री स्कूलिंग है वो भी ऐड कर दी गई है। साथ ही साथ क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के जो बोर्ड एग्जामिनेशन है उनको ईजियर कर दिया गया है और चीज़ों को ऐसा कर दिया गया है जो मेमोराइज फैक्ट्स हों, ठीक है, ना कि जो चीज़ें रट्टाफिकेशन मारी जाए। साथ ही साथ जो स्कूल गवर्नेंस है वो भी यहाँ पर चेंज होगी, ठीक है, जितने भी यहाँ पे फ्रेमवर्क होंगे वो भी चेंज, फ्रेमवर्क के साथ साथ स्कूल गवर्नेंस भी चेंज होगा और हर प्राइवेट और पब्लिक स्कूल्स में यहाँ पर ये फॉलोअप करा जाएगा। एम्फेसिस किस चीज़ के ऊपर दिया है, जोर किस चीज़ के ऊपर दिया है, फाउंडेशन लिटरेसी के ऊपर और न्यूमरेसी के ऊपर। न्यूमरेसी यानी कि जो बच्चे की मैथमेटिकल स्किल्स हैं उसको पहले से डेवलप करना यहाँ पर चालू करा जाएगा ताकि जो बच्चा है उसमें मैथमेटिक्स में जो है वो अच्छी खासे फोकस फोकस कर सके। साथ ही साथ वोकेशनल एजुकेशन भी दी जाएगी, वोकेशनल एजुकेशन यानी सिंगिंग वगैरह से यहाँ पर रिलेटेड भी काम भी करा जाएगा। ये स्टार्ट होंगी क्लास सिक्स से और इंटर्नशिप्स भी यहाँ पर हो जाएंगी। साथ ही साथ जो teaching है आप देखोगे at least grade five to be in mother tongue, यानी कि जो हमारा फिफ्थ क्लास तक आप समझ लो, फिफ्थ क्लास तक जो है teaching करी जाएगी वो मदर टंग में करी जाएगी, यानी कि जो भी जिस भी लोकल एरिया की कैसी भी लैंग्वेज होगी उसी लैंग्वेज में teaching करी जाएगी ना, या फिर ऐसा नहीं हो सकता कि कोई जो हमारा कोई भी हम लोग लैंग्वेज वगैरह उसमें फोर्सफुली कहें कि हाँ यहाँ पे ये लागू कर दें, इंग्लिश बोलो, ऐसा नहीं है। मदर टंग मदर टंग में जो है teaching करी जाएगी। नाउ अभी हम और क्या बातें करें, आप देखोगे ये सारी चीज़ें हैं, कुछ बॉडीज़ वगैरह हैं जो कि कंबाइन हुई हैं। अब और इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, 2030 तक जो मिनिमम डिग्री क्वालिफिकेशन है teaching के लिए वो हो जाएगा four year integrated BEd degree. साथ ही साथ जो ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो है हायर एजुकेशन में बात कर रहा हूँ, अब मैं स्कूल की बात नहीं कर रहा, हायर एजुकेशन में ये हमें बढ़ाना है पचास परसेंट, ठीक है, 2035 तक। 2035 तक हमें इसे पचास परसेंट करना है और अभी के टाइम पे ये है हमारा छब्बीस पॉइंट तीन परसेंट, ठीक है। तो अभी हम और देखोगे आप तो अंडर ग्रेजुएट जो एजुकेशन है वो यहाँ पर आप देख सकते हो थ्री और थ्री और फोर इयर्स का है, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे क्या कर दिया है, मल्टीपल एग्जिट ऑप्शंस हो गए, ठीक है, कई बार यहाँ पर आप छोड़ सकते हैं और वापस एडमिशन वहीं से ले सकते हैं। साथ ही साथ एमफिल कोर्स है उसको हटा दिया गया है, एमफिल कोर्स को डिसकंटिन्यू कर दिया गया है, पीएचडी लेवल हमारा वैसा का वैसा ही चलेगा। साथ ही साथ जो बैंक ऑफ क्रेडिट्स हैं वो भी एस्टेब्लिश करे जाएंगे ताकि कुछ पैसा वगैरह भी फंड वगैरह दिया जा सके। और साथ ही साथ आप देखोगे कुछ रिसर्च यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके ऊपर भी काम करा गया है ताकि रिसर्च वगैरह भी हमारी अच्छी तरीके से हम उस पर भी फोकस कर सकें, रिसर्च वगैरह को ना छोड़ें।
तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो जो higher education commission of India है, ये सेटअप कर, इसने सेटअप करा एक सिंगल अम्ब्रेला बॉडी, यानी कि एक ही बॉडी के अंडर में सारी चीज़ें जो हैं वो गवर्न करी जाएंगी, सारी चीज़ें देखी जाएंगी। तो अभी आप और क्या चीज़ें यहाँ पर आप देखोगे कि, अ, इसमें और क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें अभी मैं आपको ये दिखाता हूँ कि जो अभी यहाँ पे क्या कर दिया गया है, फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ हैं वो भी अपने कैंपसेस वगैरह सेट कर सकती हैं इंडिया में। साथ ही साथ यहाँ पर ये एम्फेसाइज करता है ऑफ जेंडर इंक्लूजन फंड के ऊपर, स्पेसिफिक एजुकेशन जोन, साथ ही साथ डिसएडवांटेजेस रीजन और ग्रुप्स को भी यहाँ पर फोकस आउट करा जा रहा है। उसके बाद जो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ पाली है, Persian and Prakrit, Indian institute of translation interpretation to be setup, यानी जो भी हमारे पुराने की लैंग्वेजेस हैं उनको भी यहाँ पर लाया जाएगा। साथ ही साथ ये एम करा जा रहा है कि जो पब्लिक इन्वेस्टमेंट है उसमें इंक्रीमेंट करा जाए और हम लोग जीडीपी जो हमारे ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, हमारा जो जीडीपी है उसको हम सिक्स परसेंट तक रीच कर लें। अभी के अभी हमारा क्या है, जो अभी करंटली बात करें फोर पॉइंट सिक्स परसेंट है, जो कि काफ़ी ज़्यादा लो है, तो उसको हम लोग हायर कर लें, ठीक है। उसके बाद हम एजुकेशन की बात करें इंडिया में कैसी कैसी एजुकेशन है। एजुकेशन यहाँ पे आप देखोगे सबसे पहले जो पार्ट फोर है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, आर्टिकल forty five and article thirty nine F क्या कहता है कि जितने यहाँ पर सबको इक्विटेबल और एक्सेसिबल एजुकेशन लें, ठीक है, एजुकेशन जो है वो सबके लिए इक्वल है। फिर उसके बाद जो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्यूशन, जो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट हुआ कॉन्स्टिट्यूशन में नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में, ये एजुकेशन की तरफ बढ़ा और क्या कहा गया, एजुकेशन जो है मूव होगा स्टेट टू कंकरेंट लिस्ट। फिर उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे एटी सिक्स अमेंडमेंट आया दो हज़ार दो में, इसने एजुकेशन को बना दिया राइट, एनफोर्सेबल राइट, ये हक है हर किसी का, और आर्टिकल ट्वेंटी वन ए में डाल दिया। फिर उसके बाद इसकी तरह ही एक और, अ, आ, काफ़ी सारे लॉज भी आए, राइट टू एजुकेशन आया, जैसे कि उसका ये जो राइट टू एजुकेशन एक्ट है इसका दो हज़ार नौ में आया। इसका एम था जो प्राइमरी एजुकेशन है सारे चिल्ड्रंस को प्रोवाइड कराना, एज होगी जिनकी छः से लेकर चौदह साल तक, ठीक है। और यहाँ पर जो एजुकेशन उसका फंडामेंटल राइट बना दिया गया कि हाँ फंडामेंटल राइट है और सबको लेने का हक है। साथ ही साथ जो रिजर्वेशन है उसके ऊपर भी ध्यान दिया गया, जो भी हमारे डिसएडवांटेज पीपल हैं, डिसएडवांटेज ग्रुप हैं, वो यहाँ पर क्या कर सकते हैं, उनको ट्वेंटी फाइव परसेंट रिजर्वेशन दिया गया। और यहाँ पे कुछ हमारी गवर्नमेंट बॉडीज़ हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो हमने कवर किया इसके बारे में। नाउ चलते हैं आगे। आगे आता है हमारा नेक्स्ट आर्टिकल। नेक्स्ट आर्टिकल ये वाला आता है राजस्थान से रिलेटेड। इसमें हम लोग पूरी की पूरी गवर्नर की बात हो रही है, गवर्नर कैसे इलेक्ट होता है, गवर्नर क्या होता है, गवर्नर क्या होता है। तो गवर्नर के बारे में बात करते हैं सबसे पहले हम लोग। तो चलते हैं अपने आर्टिकल के ऊपर, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप देखोगे ये जो हमारा गवर्नर से रिलेटेड आर्टिकल है, एक सेकेंड, तो ये हमारा गवर्नर जीएस पेपर टू में आएगा, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज और गवर्नर का रोल क्या होता है। सबसे पहले अगर हम बात करें तो जब गवर्नर का अपॉइंटमेंट होता है, इसकी पावर होती है और हर चीज़ होती है related to the office of governor, वो डिस्कस करी गई है अंडर आर्टिकल one fifty three to article one sixty two, यानी एक सौ तिरपन से एक।
एक सौ बासठ तक सारी चीज़ें रिलेटेड टू गवर्नर डिस्कस कर दी गई है। जो गवर्नर का रोल है वो काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है एज प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, जैसा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का है रोल होता है वैसे यहाँ पर गवर्नर का भी है, काफ़ी ज़्यादा सेम है। कहाँ काफ़ी हद तक ये भी कहा जाता है जो गवर्नमेंट है उसका डुअल रोल होता है, ठीक है, गवर्नमेंट डुअल रोल प्ले करती है। एक तो यहाँ पर पहली तो constitutional head of the state होती है, साथ ही साथ यहाँ पर आप देखोगे bound by the advice of his council of ministers, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप इसका फंक्शन देखोगे तो गवर्नर का ये लिंक होता है between union government and state government, दोनों के बीच में एक लिंक होता है। कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हैं गवर्नर से रिलेटेड, वो क्या है, जो अपॉइंटमेंट है और पावर्स हैं गवर्नर की वो डिराइव होती हैं part number six of the Indian constitution. Article 153 क्या कहता है कि जो हर एक स्टेट है, हर एक स्टेट के लिए गवर्नर होना चाहिए। और यहाँ पर आप देख सकते हो one person can appoint a governor for two और मोर स्टेट, यानी कि एक पर्सन को अपॉइंट कर सकते हैं एज अ गवर्नर दो और दो से ज़्यादा स्टेट्स के लिए भी। और यहाँ पे गवर्नर की dual capacity as we have talked about, ठीक है। और यहाँ साथ ही साथ यहाँ पर एक फेडरल सिस्टम का, हमारा federal system of Indian polity का यही पार्ट होता है गवर्नर। अब गवर्नर बनते कैसे हैं, सबसे पहली बात, सबसे पहला स्टेप क्या होना चाहिए, be a citizen of India, Bharat का नागरिक होना चाहिए, एटलीस्ट पैंतीस साल की तो एज होनी होनी चाहिए, और ना ही वो पार्लियामेंट का मेंबर होना चाहिए, पार्लियामेंट और हाउस का, ना ही स्टेट लेजिस्लेचर का मेंबर होना चाहिए, और प्रॉफिट के लिए काम नहीं करना है उसे। साथ ही साथ जो यहाँ पे टर्म है गवर्नमेंट ऑफिस की वो पाँच साल तक रहेगी और टर्मिनेट भी करा जा सकता है, उसे हटाया भी जा सकता है। हटाया कैसे जा सकता है कि आप देखोगे जो डिसमिसल होगा वो प्रेसिडेंट देगा, आ, लेकिन प्रेसिडेंट को भी यहाँ पे कौन गाइड एडवाइस करेगा, प्राइम मिनिस्टर। उसके बाद जो डिसमिसल होगा गवर्नर का वो विदाउट वैलिड रीज़न नहीं कर सकते, ठीक है, कोई वैलिड रीज़न, कोई ठोस, कोई एक्यूरेट सटीक रीज़न होना चाहिए उसके लिए। साथ ही साथ जब गवर्नर खुद रिजाइन करना चाहे तो वो खुद भी रिजाइन कर सकता है। तो अभी के लिए हमने काफ़ी सारी बातें जान ली है। आप यहाँ पर देखो कुछ हिस्ट्री है रिलेटेड टू गवर्नर, तो हम लोग इसके बारे में आप यहाँ पर जाके देख सकते हैं कि कब से कब यहाँ पर जो है एस्टेब्लिश हुआ था और यहाँ पर कब से जो है गवर्नर रोल में आए, तो उसके बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। नाउ अब नेक्स्ट आर्टिकल आता है हमारा एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट, EIA को लेकर आता है। जो EIA है उसमें चेंज हुआ है, EIA 2020 का जो ड्राफ्ट आया है उसमें यहाँ पर वो सही है या कैसा है, कुछ इश्यूज हैं उसको लेकर, तो उसके बारे में अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। वो इश्यूज क्या क्या है उसके बारे में डिस्कस करेंगे और उसके रिगार्डिंग आपके लिए एक क्वेश्चन भी है, ठीक है, क्योंकि कल हमने कोई क्वेश्चन नहीं दिया था, इस वजह से आज मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूँ, तो आपको वो डिस्कस, वो मुझे लिख कर देना है, ठीक है। तो मैं भी आपको बताता हूँ क्वेश्चन क्या है, पहले हम लोग क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, फिर उसके बाद अपना जो उसका आंसर होगा, उसका आर्टिकल होगा, वो मैं आपको डिस्कस करूंगा। सबसे पहले आपका क्वेश्चन ऑफ द डे बनता है, क्रिटिकली एनालाइज करना है आपको इश्यूज जो हैं ड्राफ्ट इंपैक्ट असेसमेंट 2020, जो नोटिफिकेशन 2020 है उसकी, उससे क्या क्या इश्यूज हैं तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। उसके बारे में आप लोग मुझे बताएंगे, तो मैं अभी आपको डिस्कस करके बताऊंगा कि क्या क्या चीज़ें हैं, एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट क्या है, तो फिर उसके बाद आप एक आंसर, अच्छा आंसर लिख सकते हैं। अब जीएस पेपर थ्री में आता है हमारा एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट, ये यूपीएससी की तरफ से पूरा टॉपिक दिया गया है ईआईए। अब इंट्रोडक्शन में हम देखें जो एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट है, नाम से ही पता चल रहा है ये काम किस लिए करता है कि जो कोई भी अगर हम प्रोजेक्ट लगा रहे हैं, ठीक है, कोई भी प्रोजेक्ट हो, कुछ भी चीज़ हो, तो सबसे पहले देख लेता है ये बॉडी कि उसका कोई आने वाले टाइम में एनवायरनमेंट में इम्पैक्ट तो नहीं पड़ेगा, ठीक है। ये यूनेप है, ये डिफाइन करता है ई आई ए को एज अ टूल, टूल की तरह इस्तेमाल करता है। और टूल की तरह इस्तेमाल क्यों करता है कि कोई भी अगर प्रोजेक्ट लगा रहा है, प्रायर की बात हो रही है पहले प्रोजेक्ट लगाने से पहले डिसीजन बनाना पड़ता है कि आने वाले टाइम पर ये इस प्रोजेक्ट की वजह से कोई एनवायरनमेंट पे फ़र्क तो नहीं पड़ेगा, कोई एनवायरमेंटल इश्यूज तो नहीं होगा, कोई सोशल इकोनॉमिक इम्पैक्ट तो नहीं पड़ेगा। अगर कोई बुरा इम्पैक्ट भी पड़ता है तो उसको यहाँ पर रिड्यूस करने के लिए, उसको कंट्रोल करने के लिए हमारी ये बॉडी बनी है और काम करती है। कुछ हिस्ट्री वगैरह देखोगे, इसको हम डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि हमने कल ऑलरेडी डिस्कस करा है, क्योंकि कल हमने डिटेल में इस सारी चीज़ों को डिस्कस कर, डिस्कस करा है, तो आप जाकर वहाँ पर कल वाला न्यूज़ एनालिसिस भी देख सकते हैं और वहाँ से आप इन सारी चीज़ों को क्लियर आउट कर सकते हैं। मैं आपको कुछ कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगा। सबसे पहले जैसे कि हमारा स्टेक होल्डर, ई आई ए जो प्रोसेस है उसमें स्टेक होल्डर कौन कौन रहता है, ई आई ए प्रोसेस भी मैं आपको बता ही देता हूँ। चलो चलो यहाँ पर आए हैं तो बता ही देता हूँ क्या होता है ई आई ए प्रोसेस। सबसे पहले इसमें होता क्या है, स्क्रीनिंग होती है, देखा जाता है कि इन्वेस्टमेंट वगैरह कितना जाना है। उसके बाद स्कोपिंग होती है, ठीक है, कितना इंपैक्ट पड़ेगा उसका, ये सारी चीज़ें देखी जाती हैं। उसके बाद collection of baseline data, data वगैरह कलेक्ट करा जाता है उस एरिया का, ठीक है, कि वहाँ पे एरिया कैसा है वो। उसके बाद प्रेडिक्शन को जो है इम्पैक्ट, इम्पैक्ट है उसका प्रेडिक्ट, उसको प्रेडिक्ट करा जाता है, यानी कि कोई भी हम प्रोजेक्ट लगा रहे हैं तो उसका आने वाले टाइम में क्या इंपैक्ट पड़ेगा उसकी यहाँ पर प्रेडिक्शन करा जाता है पहले से यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे जितने भी अगर कोई बुरा असर पड़ता है तो उसको हम लोग कैसे कम पर कम कर सकते हैं उसके ऊपर काम करा जाता है। पब्लिक हियरिंग करी जाती है, यानी कि अगर आप कहीं भी एरिया में कोई प्रोजेक्ट लगाने जा रहे हो तो जो वहाँ का लोकल पीपल हैं तो उनसे जो है वो चीज़ें वो है कंसल्टेट करी जाती हैं, ठीक है, उनसे कंसल्टेंसी वगैरह ली जाती है। उसके बाद डिसीजन मेकिंग का काम है, ठीक है, जैसा कि यहाँ ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पर डिसीजन पहले से ही लेना पड़ता है कि यहाँ पर आने वाले टाइम पर क्या होने वाला है। आप देखोगे और एक साथ ही साथ यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रिस्क भी है। ओके, नाउ अभी हम बात करते हैं आगे कुछ इसके आप देखोगे 2006 की बात करें, जो 2006 में अमेंडमेंट हुआ था ई आई ए नोटिफिकेशन का, जो कि अब 2006 को भी हटाकर अब 2020 का नोटिफिकेशन आ चुका है, है ना। अब तो 2006 का था वो क्या क्या चीज़ें थी आप देखोगे, जो 2006 में यहाँ पर डिसेंट्रलाइज कर दिया गया था एनवायरनमेंट क्लियरेंस को, प्रोजेक्ट को, और यहाँ पे दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया था, दो कैटेगरी में, category one national level appraisal, category B state level, यानी कि दो पार्ट में बांट दिया था, एक नेशनल लेवल और एक स्टेट लेवल। उसके साथ साथ आप देखोगे अभी तक हमारे कितने सारे स्टेप्स थे, प्रोसेस थे ई आई ए के, लेकिन अब क्या कर दिया गया, अब चार प्रोसेस में डाल दिया गया इसे, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर स्क्रीनिंग होगी, स्कोपिंग होगी, पब्लिक हियरिंग और अप्रेजल, ये चार चीज़ें यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ करी जाएंगी। उसके बाद अब हमारा जो अब इंपॉर्टेंस देखेंगे, इंपॉर्टेंस क्या क्या चीज़ें हैं, इंपॉर्टेंस की हमने बात कर ली कि पहले से यहाँ पे पता चल जाता है कि एनवायरमेंटली सेफ हम लोग कुछ कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, यानी कि कोई प्रोजेक्ट लगा रहे हैं तो उसका क्या इंपैक्ट पड़ना है, साथ ही साथ कैसे मिनिमाइज़ करेंगे, यही सारी चीज़ें इसके अंदर लिखी हुई हैं। और यहाँ पर अगर हम ऐसे फॉलोअप करके चलेंगे तो ये काफ़ी ज़्यादा इको फ्रेंडली भी हो जाता है, ठीक है। तो इसी के रिगार्डिंग आर्टिकल। अब हम बात करते हैं अपने जो हमारा ई आई ए नोटिफिकेशन 2020 है उसको लेकर। सबसे पहले यहाँ पे इशू क्या है, जो परेशानियाँ हैं वो क्या क्या है। Post facto approval, post facto approval की बात करें, जो न्यू ड्राफ्ट है ये अलाउ करता है पोस्ट फैक्टो अप्रूवल प्रोजेक्ट्स। इसका मतलब है क्लियरेंस फॉर प्रोजेक्ट्स, यानी कि जो प्रोजेक्ट है उसको क्लियर करना, हालाँकि वो स्टार्ट हो गया, वो स्टार्ट कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो गया उसका without securing environment clear, environmental clearance, ठीक है, कोई एनवायरमेंटल क्लियरेंस, क्लियरेंस नहीं है तब भी यहाँ पर क्या करना, उसको यहाँ पर आप देखना, उसको अप्रूव करना प्रोजेक्ट्स के लिए। उसके बाद आप देखोगे this, this also means the any environmental project caused by the project is likely to be waived off, violations get legitimized. जितने भी यहाँ पर आप देखोगे एनवायरमेंटल डैमेज है जो प्रोजेक्ट के द्वारा हो जाते हैं तो उन सबको छोड़ देना। तो अब इश्यूज़ क्या है इससे रिलेटेड, इश्यूज़ ये हैं कि अब यहाँ पर आप देखोगे, मैं आपको कुछ चीज़ें बताता हूँ, इंपॉर्टेंट चीज़ जो है हमारे लिए, जो आके आप देखो क्वेश्चन क्या था, आपको इशू बताना है, ठीक है, जो हमारा 2020 का नोटिफिकेशन है, लेकिन आप पहले एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट भी समझाओगे, ठीक है, उसकी हिस्ट्री थोड़ी बहुत बताओगे, उसकी हिस्ट्री बताने के बाद 2020 का नोटिफिकेशन आ गया है ये बताओगे, 2020 के नोटिफिकेशन में क्या-क्या यहाँ पर इश्यूज हैं वो, देन उसके बाद वो सारी चीज़ें डिस्कस करोगे। एकदम से ही आप खाली इशू स्टार्ट नहीं कर दोगे, पहले आपको सारी चीज़ें बेसिक से स्टार्ट करना पड़ेगा, क्योंकि एग्जामिनर जो होता है वो ऐसे चेक करेगा, एग्जामिनर कुछ नहीं पता, आप सारी चीज़ें समझानी है आपको, ठीक है, तो इस तरीके से चेक करता है एग्जामिनर, तो आपको यहाँ पर सारी चीज़ें जो है मेंशन करनी पड़ेंगी। अभी हम बात करते हैं कुछ इशूज़ हैं, क्या इशूज़ हैं। सबसे पहले आप देखोगे जो 2006 का यहाँ पर नोटिफिकेशन था, इसमें था project proponent submit a report every six month. यहाँ पे क्या था कि हर छः महीने में रिपोर्ट को सबमिट करा जाएगा, ठीक है। 2006 का नोटिफिकेशन था, लेकिन जो 2020 का नोटिफिकेशन है यहाँ पे क्या करा गया है, वंस अ ईयर, यानी कि साल में एक बार जो है वो रिपोर्ट सबमिट करी जाएगी, जो कि यहाँ पे जो है सिचुएशन बेकार कर सकती है, क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे इस पीरियड में क्या हो सकता है, सर्टेन इरिवर्सिबल एनवायरमेंट, सोशल और health consequences of the project could go unnoticed, यानी कि अगर कुछ ऐसा चल रहा है तो यहाँ पर वो लोग बिना नोटिस के चीज़ जो है वो इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, चाहे वो कुछ भी हो, ठीक है, बिना नोटिस के, क्योंकि साल में एक ही बार यहाँ पर जो है इस चीज़ के बारे में बताना है। उसके बाद अगर हम बात करें थ्रू द ड्राफ्ट नोटिफिकेशन, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके पास पावर है कि वो कैटेगराइज कर सके प्रोजेक्ट को एज अ स्ट्रेटेजिक, ठीक है। स्ट्रेटेजिक को यहाँ पर अगर क्या है, अगर कोई ड्राफ्ट नोटिफिकेशन है, मान लो ये ई आई ए है, कोई प्रोजेक्ट लगा रहा है, उसको अगर स्ट्रेटेजिक घोषित कर देता है तो वो क्या होगा, अ, जो ड्राफ्ट नोटिफिकेशन होगा, no information related to such project shall be placed in public domain, यानी कि अगर वो स्ट्रेटेजिक घोषित कर देगा कि हाँ यहाँ पर ये स्ट्रेटेजिक प्रोजेक्ट है, तो यहाँ पे वो क्या करेगा, पब्लिक डोमेन को बताने का उसका हक नहीं बनता है, तो यहाँ पर ये भी एक हमारी प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है। उसके बाद अब बात, अभी हम बात करें तो जो आप देखोगे फर्दर जो ड्राफ्ट नोटिफिकेशन स्टेट करता है, new construction projects up to one lakh fifty thousand square metres do not need detail scrutiny, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखें जो इतना ज़्यादा लंबा हमारा, इतना ज़्यादा आप देखोगे area one lakh fifty thousand square metres, इसमें कंस्ट्रक्शन अगर प्रोजेक्ट यहाँ पे प्रोजेक्ट कोई कंस्ट्रक्ट हो रहा है तो यहाँ पे क्या करा है, कोई भी, कोई भी जो है, अ, कोई भी एक्सपर्ट कमेटी नहीं आएगी वहाँ पर, ठीक है, कोई भी E I A environment impact assessment studies वगैरह नहीं होंगी, तो ये भी हमारा एक इशू बन जाता है। तो हम लोग आगे अब या वे फॉरवर्ड क्या है, इसको सॉल्व आउट कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले आप देखोगे यहाँ पर क्या चीज़ें हैं कि जो हमारे अबव इशूज़ हैं उसको हम सॉल्व करें। तो सबसे पहले जो मिनिस्ट्री है, जो पब्लिक कंसल्टेशन टाइम है उसको रिड्यूस करने की बजाय, ठीक है, पब्लिक कंसल्टेशन टाइम को रिड्यूस भी कर दिया गया है। हमने एक चीज़ मिस कर दी है क्या यहाँ पर, एक सेकंड में अभी आपको एक चीज़ बता देता हूँ। एक चीज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो, तो अब अच्छा हाँ, ये चीज़ है, देखो पब्लिक कंसल्टेशन ये भी हमारे एक इशू है। क्या कर दिया गया है, जो ड्राफ्ट नोटिफिकेशन है इसने रिडक्शन कर दिया गया है टाइम, टाइम पीरियड का। जो लोग अपने पब्लिक जो कंसल्ट, कंसल्ट करती थी चीज़ों को लेकर, वो थर्टी डेज़ का था, अब यहाँ पे ट्वेंटी डेज़ का कर दिया है। तो ये भी यहाँ पर एक इशू बन जाता है। जो अब जो यहाँ पे जो ये इशू बन जाता है तो इसका सॉल्यूशन क्या है, सॉल्यूशन ये है कि जो पब्लिक कंसल्टेशन है, अब यहाँ पर क्या कर सकते हैं हम, इसको टाइम पीरियड कम करने के बजाय हमें टाइम पीरियड बढ़ाना चाहिए, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप क्वेश्चन लिख सकते हैं, पूरा का पूरा यहाँ पे इसका आंसर लिख सकते हैं। पहले आपको एनवायरनमेंट इंपैक्ट असेसमेंट के बारे में बताना है, फिर उसके बाद 2006 का ड्राफ्ट बताना है, फिर उसके बाद आपको यहाँ पर चीज़ें क्या बतानी है, 2020 का ड्राफ्ट बताना है। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल है contempt of court. Contempt of court क्या होता है, ये सब की सब बातें, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट क्या होता है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट क्या है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्या चीज़ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं है, तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें हैं कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट से रिलेटेड। ये भी आर्टिकल हमारा हमने प्रीवियस वीक में कवर करा है। तो जो हमारा ये आएगा जीएस पेपर टू जुडिशरी में। अब हम बात करें जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है वो प्रशांत भूषण के केस को रिलेटेड है। ये प्रशांत भूषण का केस था, कुछ ट्वीट वगैरह कर दिया था उन्होंने, तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट से यहाँ पर इनको के, जो है वहाँ पर जो है केस को आगे बढ़ाया गया, ऑफेंडर ठहराया गया प्रशांत भूषण को। उसके बाद अगर हम बात करें कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, कोर्ट है क्या, नाम से समझ में आ रहा होगा। सबसे पहली बात तो ये जो है यहाँ पर हमारे संविधान में इसके बारे में मेंशन नहीं है, ठीक है, आप इसके बारे में याद रखना, संविधान में इसके बारे में कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है। एक्ट जो 1971 है ये रेफर करता है offence of showing disrespecting and dignity to the dignity and authority of the court, यानी कि अगर किसी भी कोर्ट, अगर कोई भी कोर्ट के यहाँ पर डिसरिस्पेक्ट करा जाता है, ठीक है, उसकी मान मर्यादा को डिसरिस्पेक्ट करा जाता है, उसकी अथॉरिटी को डिसरिस्पेक्ट कर, डिसरिस्पेक्ट करा जाता है, तो फिर यहाँ पर हक बनता है किसका कि ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में जिसने डिसरिस्पेक्ट करा है उसको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के रिगार्ड्स जो है उसको ऑफेंडर बनाया जाए, ठीक है, और वहाँ पर उसके लिए उसके खिलाफ जो है यहाँ पर स्टेप उठाया जाए। तो हम लोग कंटेम्प्ट लॉ की ज़रूरत क्यों है, सबसे पहले पर्पज़ ये है हमारा कि जो भी हमारा जुडिशरी है, ज्यूरिसडिक्शन है, कोर्ट है, उसकी इज्जत मेंटेन करके रखना सबसे पहला यहाँ पे काम है, उसकी मान मर्यादा मेंटेन करके रखना। साथ ही साथ यहाँ पे जजेस की हेल्प करती है ये कि वो केसेस वगैरह को डिसाइड कर सकें बिना डर के, ठीक है, बिना किसी डर के यहाँ पर वो आराम से जो है स्टेप उठा सकें।
कॉन्स्टिट्यूशनल बैकग्राउंड देखें तो जो आर्टिकल 129 है ये ग्रांट करता है सुप्रीम कोर्ट को, ये पावर देता है ताकि जो कंटेम्प्ट है, punish for contempt of itself. उसके बाद वन यानी कि सुप्रीम कोर्ट अपने आप यहाँ पर जो है सजा वगैरह सुना सकता है। आर्टिकल 142 टू यहाँ पे क्या कहता है, सुप्रीम कोर्ट को कहता है कि इन्वेस्टिगेट करने के लिए, पनिश करने के लिए किसी भी पर्सन को, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर दो हज़ार दो सौ पंद्रह यहाँ पे आर्टिकल क्या कहता है, ग्रांट करता है हर एक हाई कोर्ट को, उसके पास ही पावर है, ठीक है, वो भी यहाँ पर कंटेम्प्ट कर सकता है अपने लिए। अब यहाँ पर बात करें इशू क्या है इस, इससे रिलेटेड। इशू यह है अगर कोई भी कुछ बोलेगा कोर्ट के खिलाफ, ठीक है, कहीं भी, जैसे कि प्रशांत भूषण ने ट्वीट कर दिया था, ठीक है, जुडिशरी के खिलाफ, जो हमारे जजेस हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, उनके खिलाफ यहाँ पर जो है ट्वीट कर दिया गया था कि यहाँ पे कोई अच्छी तरीके से जुडिशरी वगैरह नहीं हो पा रही है, तो उसके रिगार्डिंग यहाँ पर बताया जा रहा है कि अगर कोई भी डिसरिस्पेक्ट करेगा तो वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के खिलाफ यहाँ पर आएगा। उसके बाद अगर हम देखें जो इशू क्या है इससे रिलेटेड कि फ्रीडम ऑफ स्पीच का यहाँ पे हनन हो जाता है। फ्रीडम ऑफ स्पीच जो है हमारा एक आर्टिकल, अ, नाइनटीन ए में, नाइनटीन वन ए में जो है हमारा मेंशनड है संविधान में कि लोगों के पास फ्रीडम ऑफ स्पीच है, पूरा पूरा बोलने का हक है, तो यहाँ पे ये जो है यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन आ जाता है। तो ये तो हो गया हमारा इशू। लेकिन अभी यहाँ पे आप सॉल्यूशन क्या है, सॉल्यूशन ये है कि काफ़ी सारी कंट्रीज ऐसी हैं जिन्होंने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है, ठीक है, उसको क्या कर दिया है, उसको हटा दिया है, ठीक है, तो हम लोग भी ये स्टेप उठा सकते हैं, ये यहाँ पर ही सॉल्यूशन है। तो गाइज हमने यहाँ पर कवर किया ये भी। नाउ आते हैं अपना last article of the day is three state rank high in dhole dhole conservation. जो हमारी धोले कंजर्वेशन है यहाँ पर, ये जो इन्हें कहते हैं यहाँ पे कॉन एल्पिनस, ठीक है, धोले कंजर्वेशन। अभी इन्हें क्या कहते हैं इनके बारे में अभी आप बत-, बताऊंगा अभी। तो ये जो कंजर्वेशन है एंडेंजर्ड धोले इन इंडिया में, तो ये काफ़ी ज़्यादा डेंजर स्पीशीज़ है, ठीक है, जो कि, अ, जो है यहाँ पर, अ, जो है काफ़ी ज़्यादा कम होती हुई जा रही थी। तो अभी यहाँ पर कुछ ज़्यादा, अ, क्या हुआ है कि अ-, कुछ यहाँ पे इंप्रूवमेंट दिखा है और कुछ ग्रोथ दिखाई दी है इनमें। कहाँ कहाँ पर, कर्नाटका, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में जो है ग्रोथ दिखाई दी है इनके अंदर। तो अभी हम बात करें तो यह है क्या, तो आप देखोगे इन्हें क्या क्या कहा जाता है। जी एस थ्री एनवायरनमेंट में आएगा, जो धोले हैं इन्हें एशियाटिक वाइल्ड डॉग भी कहा जाता है, इंडियन वाइल्ड डॉग भी कहा जाता है, रेड डॉग भी कहा जाता है। ये एंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है। उसके बाद रिलेटिवली जो हाई पॉपुलेशन है धोलेस की यहाँ पे फाउंड करी जाती है वेस्टर्न घाट्स में, सेंट्रल इंडियन फॉरेस्ट में, ठीक है, due to high prey numbers और साथ ही साथ extent of protected, protected forest, यानी कि जो प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट की वजह से यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जो इनकी पॉपुलेशन है वो काफ़ी ज़्यादा हाई है। उसके बाद अगर हम पॉपुलेशन देखें वो डिक्लाइनिंग हो रही है कुछ, अ, कुछ एरियाज़ में। क्यों? क्योंकि वहाँ पे हम लोग की वजह से जो एनवायरनमेंट है, एनवायरनमेंट की वजह से साथ जो एनवायरनमेंट का हम नुकसान कर देते हैं उसकी वजह से, साथ ही साथ जो डिजीज़ ट्रांसमिट हो रही है डॉग, डोमेस्टिक डॉग्स के थ्रू, उसकी वजह से, तो यहाँ पर इसी कुछ वजह से जो है डिक्लाइन हो रही है। तो अभी आप इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे यही थी कि जो कहाँ कहाँ जो है ये, अ, पाए जाते हैं, तो मैंने आपको बता दिया कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। साइंटिस्ट जो है do not know a lot of aspect, उन्हें भी कुछ काफ़ी हद तक चीज़ें नहीं पता हैं इकोलॉजी से लेकर, जो कि यहाँ पे कंजर्विंग करती है धोल्स को for more difficult than tigers.
ठीक है, which makes conserving those for more difficult than tigers, यानी कि इनको कंजर्व करने के लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है, डिफिकल्ट देन टाइगर्स, ठीक है, टाइगर से ज़्यादा। तो आप इन सारी चीज़ों को याद रख सकते हैं, ठीक है, इनको प्रोटेक्ट करने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है। तो गाइज हमने कवर कर लिया आज का the Hindu newspaper. The Hindu newspaper को कंप्लीट कवर कर लिया है। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन जरूर दबा देना। और टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से कल। आज के लिए बाय बाय।